और आपके जो आसपास के लोग हैं ना, आपके जो समाज के लोग हैं ना, वो चाहते भी यही हैं कि इस इंसान को हम इसके मन से थका दें, इस इंसान के मनोबल को हम तोड़ दें, इसको किसी तरीके से मन से अपाहिज बना दें। तन से कोई अपाहिज है ना, कोई दिक्कत की बात नहीं है, मन से अपाहिज मत होना मेरे भाई। मन का अपाहिज इंसान दुनिया में कुछ नहीं कर पाएगा, कुछ नहीं जीत पाएगा। तन से तो अपाहिज इंसान को आपने आईपीएस भी बनते देखा, आईएएस भी बनते देखा है, बड़े बड़े अधिकारी। लाइन में एक बच्चा आया, ठीक है, काफ़ी ज़्यादा परेशान था। मतलब मैं आए दिन बच्चों से मिलते रहता हूँ तो मुझे उनकी मन की बातें पता चलते रहती हैं, क्या है क्या नहीं है, उनके परेशानियों को अच्छे तरीके से समझ रहा होता हूँ। तो एक बच्चा है, उसने कहा कि सर मैं तैयारी बहुत अच्छी कर रहा हूँ और ऐसा नहीं है कि मेरे तैयारी में कोई कमी है, मैं मेहनत भी बहुत शानदार कर रहा हूँ, लेकिन जो मेरा एक बाकी दोस्त है उन सब का सिलेक्शन हो गया और मैं वहीं का वहीं रह गया हूँ, मुझे समझ नहीं आ रहा है मेरी गलती क्या है। ठीक है, और भी काफ़ी सारी बातें हुई हमारी। तो एक है ना, मुझे गीता की एक लाइन वो याद आ गई और एक छोटी सी बात कही गई है गीता में, ठीक है, चलो मैं थोड़ा सा साइड होकर बताता हूँ। ऐसे कि ऐसे समझो कि हर इंसान के पास है ना कुछ ना कुछ मेरे भाई कमज़ोरी है। आप इस बात को हमेशा समझिए, जैसे गीता में भी ये बात है, आप ऐसे समझो कि <clears throat> कोई भी इंसान किसी भी चीज़ में परफेक्ट नहीं है। अगर आप देखेंगे यहाँ पर तो सचिन तेंदुलकर बहुत अच्छी बैटिंग कर सकते हैं, लेकिन वो बहुत अच्छा गाना नहीं गा सकते। कोई व्यक्ति अगर बहुत तेज़ दौड़ सकता है ना, तो इसका मतलब ये नहीं कि बहुत ज़्यादा वो भार उठा ले। यानी हर इंसान के पास एक कमी भी है और एक अच्छाई भी है यहाँ पे। उसी तरीके से आप अगर देखें ना तो आपका भी कई सारा प्लस पॉइंट होगा, माइनस पॉइंट होगा। जैसे अगर हम नॉर्थ यहाँ पर मतलब यूपी और बिहार की बात करें तो यहाँ के बच्चे बहुत अच्छे मैथ्स में हैं, लेकिन ENGLISH में नहीं है। और अगर हम साउथ की बात करें तो वहाँ के बच्चे ENGLISH में बहुत अच्छे हैं, मैथ्स में नहीं है। तो ऐसा नहीं है यहाँ पर कि कोई भी व्यक्ति आपके आसपास ऐसा है जो हर चीज़ में परफेक्शनिस्ट है। कहीं ना कहीं कोई ना कोई एक वीक पॉइंट किसी का ज़रूर है। अब आपके साथ प्रॉब्लम क्या हो जाता है कि आपकी अगर एक दो वीक पॉइंट है ना, तो आप उसी को अपना आधार मान के जीवन को चलना शुरू कर देते हो और अपने आप को कोसना शुरू कर देते हो। ये आपकी सबसे बड़ी पॉइंट है गलत मेरे भाई। आपको लगता है कि नहीं आप नालायक हो, आप निकम्मे हो, आपसे कुछ नहीं हो सकता, बट प्रैक्टिकली मुझे अपने आसपास कोई एक व्यक्ति ऐसा ढूंढ के दिखा दो जो हर तरीके से परफेक्शनिस्ट है। नहीं होगा। हो सकता है किसी चीज़ में आप बेहतर होगे तो वो किसी पॉइंट पर कम होगा। इसीलिए तो मैंने एग्जाम्पल दिया ना कि सचिन तेंदुलकर लता मंगेशकर नहीं बन सकते और लता मंगेशकर कभी सचिन तेंदुलकर नहीं बन सकती। अब दिक्कत यहाँ पर यह है कि बिना अपनी ताकत को पहचाने आप काम कर रहे हैं और लगातार मेहनत किए जा रहे हैं, तो सफलता कहाँ से मिलेगी? अपने पॉइंट्स को जानिए ना ये बात। आप आप मैथ्स में अच्छे हैं, आप REASONING में अच्छे हैं, आप जीएस में अच्छे हैं, जो पॉइंट आपका अच्छा है उसको थोड़ा सा निखार लीजिए और जो डलेस्ट पॉइंट उस पर काम करिए। अब ये नहीं यहाँ पर हो गया कि जैसे मान लो कि मेरा कोई पॉइंट वीक है तो इसका मतलब मैं दुर्बल हूँ, मैं मन का थका हूँ। मेरे भाई कोई इंसान अगर मन से थक गया ना तो वो उसी दिन ख़त्म है, उसी दिन बर्बाद है। कोई भी इंसान कभी भी हार नहीं सकता जब वो मन से किसी को कोई ना हरा दे। अगर मुझे किसी ने मन से हरा दिया ना तो मैं हार जाऊंगा, तन से कभी नहीं हारता मेरे भाई। अभी दो मिनट पानी वानी पियो फिर से एनर्जी आ जाएगी। तो अगर किसी पॉइंट कोई आपका वीक है, मान लीजिए कि आपका मैथ्स बहुत अच्छा है, ENGLISH आपकी वीक है, तो भाई उसके ऊपर काम करिए, उसके ऊपर मेहनत करिए। ऐसा नहीं है कि जैसे बचपन से ही सचिन को क्रिकेट खेलना आ गया था, ठीक है, शुरू में काफ़ी सारे ऐसे बॉल थे जिस पर वो बोल्ड हो गए, ज़ीरो पर बोल्ड हो गए। धोनी का ही देख लो यार, पहला मैच ही रन आउट हो गया था बंदा।
और आज एक वक्त के लिए भगवान माना जा रहे हैं आप क्रिकेट के हिस्ट्री में। तो वो क्या होता है कि आप अपने कमज़ोरियों पर काम करना शुरू करिए, उसको और बेहतर करना शुरू करिए, वो ज़्यादा अच्छा है, ना कि यहाँ पर बैठ के मन हार के और उसके बाद अपने आप को रोना शुरू कर दो, कोसना शुरू कर दो। उससे दर्द, पेन, उसके अलावा मेरे भाई कुछ नहीं मिलने वाला है। और आपके जो आसपास के लोग हैं ना, आपके जो समाज के लोग हैं ना, वो चाहते भी यही हैं कि इस इंसान को हम इसके मन से थका दें, इस इंसान के मनोबल को हम तोड़ दें, इसको किसी तरीके से मन से अपाहिज बना दें। तन से कोई अपाहिज है ना, कोई दिक्कत की बात नहीं है, मन से अपाहिज मत होना मेरे भाई। मन का अपाहिज इंसान दुनिया में कुछ नहीं कर पाएगा, कुछ नहीं जीत पाएगा। तन से तो अपाहिज इंसान को आपने आईपीएस भी बनते देखा, आईएएस भी बनते देखा है, बड़े-बड़े अधिकारी बनते देखा हुआ है, लेकिन मन का अपाहिज इंसान एक MTS तक का पेपर नहीं निकाल पाता है। तो मन का अपाहिज मत बनो। आपके पास ताकत है, आपके पास क्षमता है, आप बहुत अच्छा कर सकते हैं जीवन में, उस बात को मानिए। थोड़ी असफलताएं आती हैं जीवन में, हर किसी के आती है यार, ठीक है। उतार चढ़ाव तो जीवन का नियम है मेरे भाई, ये नहीं रहेगा तो जीवन इंसान जिएगा कैसे। मैं तो कई बार कहता हूँ, आईसीयू में देखते हो ना, एकदम सांसें जब चलती है तो एकदम ऐसे ऐसे रहता है कि ऊपर नीचे ऊपर नीचे। जिस दिन मेरे भाई एकदम ये ऐसे हो गया ना, समझो इंसान खत्म है। तो परेशानी आती है तो आने दो, टेंशन की बात नहीं है भाई, कोई टेंशन नहीं है। आ रहा है इसका मतलब तुम जिंदा हो, नहीं आ रहा ना तो उस दिन भाई प्रॉब्लम है, फिर तो फिर तो तुम गलत ही ट्रैक पे जा रहे हो, ठीक है। तो दूसरे को देख के ये नहीं कि हाँ उसका हो गया तो क्या, अपने कमियों पर काम करो, बेहतर कर सकते हो यार, आपके जैसा दूसरा पर्सन कोई नहीं है, उस पर देखो ना यहाँ पे।
तो यार देखो वीडियो अच्छी लगती है ना तो Like ज़रूर किया करो यार। आप लोगों के Like से बहुत मोटिवेशन मिलती है, बहुत हिम्मत मिलती है और पढ़ाने की, और अच्छा करने की, और बढ़िया कंटेंट लेकर आने की। और साथ में वीडियो को हर जगह पे Share भी किया करो।